Hey guys, welcome to the session. आज हम बात करेंगे आज के current affairs की, जिसमें पहला टॉपिक है भारतीय जैविक डेटा केंद्र। अभी जो है सरकार ने जैविक डेटा केंद्र खोला है भारत का, और ये फरीदाबाद में फरीदाबाद में खोला गया है। क्षेत्रीय जैविक प्रौद्योगिकी केंद्र यानी आरसीबी फरीदाबाद में, जो भारतीय जैविक डेटा केंद्र की स्थापना की है। और ये जो डेटा बैंक है इसको भारतीय जैविक डेटा बैंक के नाम से या डेटा केंद्र के नाम से जाना जाएगा। भारतीय जैविक डेटा केंद्र या डेटा बैंक कहाँ पर? फरीदाबाद में। नाम कैसे क्या जाना जाएगा इसको? भारतीय जैविक डेटा बैंक के रूप में जाना जाएगा। अब भारतीय जैविक डेटा केंद्र क्या है? ये जो आईबीडीसी है, भारतीय जैविक डेटा केंद्र, ये एक लाइफ साइंस डेटा के लिए पहला राष्ट्रीय भंडार है भारत में। लाइफ साइंस डेटा के लिए भारत में पहला राष्ट्रीय भंडार है आईबीडीसी, जहां डेटा न केवल पूरे भारत से एकत्र करके रखा जाएगा, बल्कि जो वहां कर शोध करना चाहते हैं उनकी पहुंच भी वहां तक पहुंचाई जाएगी, उनको भी पहुंचाया जाएगा। ये सार्वजनिक रूप से वित्त पोषित अनुसंधान से उत्पन्न आईबीडीसी के में सभी लाइफ साइंस डेटा को संग्रहित करना अनिवार्य है। और जो ये डेटा सेंटर है वो जैव प्रौद्योगिकी विभाग यानी डीबीटी द्वारा समर्थित है। जैव प्रौद्योगिकी विभाग डीबीटी द्वारा ये समर्थित है। इसे जो है राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र यानी एनआईसी, अपने वेबसाइट वगैरह देखे होंगे ना, एनआईसी डॉट इन वगैरह, तो ये वही राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र है एनआईसी वाला। भुवनेश्वर के सहयोग से क्षेत्रीय जैव प्रौद्योगिकी केंद्र में स्थापित किया जा रहा है। तो कौन इसको सहयोग कर रहा है? एनआईसी। जैसे कोई वेबसाइट होगी W W W dot N I C dot in करके होता है, तो ये सूचना विज्ञान केंद्र है भारत का, और भुवनेश्वर में है। इसके सहयोग से क्षेत्रीय जैव प्रौद्योगिकी केंद्र में स्थापित किया जा रहा है इसको। और इसकी लागत कितनी आ रही है? 85 करोड़ रुपए, पिचासी करोड़ रुपए तक इसकी लागत आ रही है। मुख्य विशेषताएं क्या क्या है इसकी? ये डिजिटल डेटा को बाह्य यानी ब्रह्मा नामक चार पेटाबाइट क्षमता वाले सुपर कंप्यूटर पर संग्रहित किया जाएगा। इसमें जो डिजिटल डेटा आएगा उसको ब्रह्मा नाम का एक चार पेटाबाइट क्षमता का सुपर कंप्यूटर है कंप्यूटर है उसमें संग्रहित यानी सेव करेगा। और एक पेटाबाइट कितना होता है? दस लाख गीगाबाइट के बराबर होता है। दस लाख गीगाबाइट के बराबर क्या होता है? एक पेटाबाइट। और ये कितना पेटाबाइट का है? चार पेटाबाइट का है। ब्रह्मा नाम का एक सुपर कंप्यूटर, उसमें इसको डाटा को स्टोर किया जाएगा। तो कितनी इसकी क्षमता है आप अंदाज लगा सकते हैं। आईबीडीसी जो है इसके भिन्न भिन्न सेक्शन अलग अलग तरह के डाटा सेट को प्रबंधित करेंगे। प्रत्येक आईबीडीसी अनुभाग में समर्पित डेटा सबमिशन और एक्सेस स्कीम होगा।
जो आईबीडीसी है इसके पास एनआईसी में एक बैकअप डेटा आपदा रिकवरी भी साइट है। अगर आईबीडीसी में कुछ हो जाता है तो इसका डेटा की रिकवरी कहाँ होगी? एनआईसी में होगी। वहाँ पर बैकअप डाटा होगा, आपदा रिकवरी रिकवरी साइट है वहाँ पर, उसमें आप डाटा को रिकवर कर सकते हैं। इसके अलावा जो आईबीडीसी है, लाइफ साइंस के विभिन्न क्षेत्रों में ज्ञान की खोज को सुविधाजनक बनाने के लिए अत्यधिक क्यूरेटेड डेटा सेट भी विकसित करेगा और ये जो जैविक डाटा विश्लेषण है उसके लिए बुनियादी ढांचा और विशेषज्ञता भी प्रदान करेगा। जो बायोबैंक है उसमें अब 200 बिलियन बेस पेपर डेटा है। बायोबैंक में 200 बिलियन बेस पेपर डेटा, जिसमें 1000 जीनोम प्रोजेक्ट के तहत अनुक्रमित 200 मानव जीनोम शामिल हैं, जो लोगों में आनुवांशिक विविधताओं को गैप करने का एक अंतर्राष्ट्रीय प्रयास है। तो कितना इंपॉर्टेंट है, कितनी इसकी जो क्षमता है वो देख सकते हैं आप। परियोजना उन वर्गों पर भी ध्यान केंद्रित करेगी जो कुछ बीमारियों के लिए पूर्व निर्धारित है। तो ऐसे वर्ग भी हैं जिन पे इसका ध्यान केंद्रित होगा जो कुछ बीमारियों के लिए पूर्व निर्धारित हैं, ऐसी योजनाएं भी ये बनाएगी। यह शोधकर्ताओं को जूनोटिक रोगों का अध्ययन करने में भी मदद देगी। जो जूनोटिक रोग हैं उनका अध्ययन भी यहाँ पर शोधकर्ता कर सकते हैं। यद्यपि डेटाबेस वर्तमान में केवल ऐसे जीनोमिक अनुक्रमों को स्वीकार करता है जिनके बाद में प्रोटीन अनुक्रमों और इमेजिंग डेटा जैसे अल्ट्रासाउंड तथा चुंबकीय अनुनाद जैसे रेसोनेंस इमेजिंग की प्रतियों के भंडारण के लिए विस्तारित होने की संभावना रहेगी इसकी। अब इसको बनाने का उद्देश्य क्या है? देश में जैविक डेटा को लगातार संग्रहित करने के लिए आईटी मंच प्रदान करेगा ये। जो डेटा है उसको संग्रहित यानी इकट्ठा करने के लिए आईटी मंच मिल जाएगा, एक हमारा अपना आईटी मंच होगा। फेयर, खोज योग्य यानी फाइंडेबल, सुलभ, इंटरऑपरेबल और पुनः प्रयोज्य सिद्धांत के अनुसार डेटा को संग्रहित तथा साझा करने के लिए मानक संचालन प्रक्रियाओं का विकास किया जाएगा। गुणवत्ता गुणवत्ता नियंत्रण होगा, डेटा का क्यूरेशन होगा, इनोटेशन होगा, डेटा बैकअप और डेटा लाइफ साइकिल का प्रबंधन भी कर सकेंगे। डेटा साझाकरण या पुनर्प्राप्ति, फिर से प्राप्त करना, उसके लिए वेब आधारित उपकरण या अनुप्रयोग, प्रोग्रामिंग इंटरफेस का विकास किया जाएगा। बिग डेटा विश्लेषण और डेटा साझाकरण के लाभों पर प्रशिक्षण कार्यक्रमों का संगठन भी हो सकेगा इससे। अब डेटा तक पहुंच कैसे होगी? आईडीबीसी में, आईबीडीसी में प्रमुख रूप से दो प्रकार से डेटा में पहुंच या एक्सेस हो सकेगा। ओपन एक्सेस होगा एक तो, जो टाइम रिलीज एक्सेस भी इसको बोल सकते हैं, एक प्रतिबंधित एक्सेस होगा। एक में ओपन एक्सेस कर सकते हैं, एक में प्रतिबंधित एक्सेस। तो आईबीडीसी में जमा किया गया डेटा जो है अंतर्राष्ट्रीय ओपन एक्सेस मानकों के अनुसार दुनिया भर में आसानी से उपलब्ध होगा। मान लो तुम कोई डाटा स्टोर करते हो, अपनी वेबसाइट खोलते हो अमेरिका में जाके, तो वहाँ पर भी इसको प्राप्त किया जा सकता है। हालांकि प्रस्तुतिकर्ता निर्धारित समय के लिए डाटा एक्सेस को प्रतिबंध करने का विकल्प भी चुन सकता है।
जो इसको प्रस्तुत करने वाला है वो इसको प्रतिबंधित भी कर सकता है इस डाटा एक्सेस को। डाटा की स्वतंत्र रूप से सुलभ, डाटा को जो है स्वतंत्र रूप से सुलभ नहीं बनाया जाएगा। इसे केवल मूल डेटा सबमिटर से ही आईबीडीसी के माध्यम से पूर्व अनुमति के माध्यम से एक्सेस किया जा सकता है। तो पहले अनुमति लेनी पड़ेगी, फिर इसको एक्सेस किया जाएगा। इतनी इस पर प्रतिबंध भी रहेगा। फिर भी इसका महत्व क्या है, ये अमेरिका और यूरोपीय डेटा बैंकों पर भारतीय शोधकर्ताओं की निर्भरता को कम करेगा। हम जैसे वेबसाइट वगैरह बनाते हैं तो जो वेबसाइट जिस पे होस्ट होती है वो डाटा सेंटर सब बाहर हैं अभी तक। अमेजोन के डाटा सेंटर हैं, फेसबुक के हैं और भी कंपनियों के हैं, तो वो अमेरिका या यूरोपीय कंपनी कंट्रीज़ में है। लेकिन अब ये उससे उस पर निर्भरता को कम कर देगा। अब भारत के लोग जो हैं इसी में डाटा को सेंड अपना स्टोर कर सकते हैं। ये न केवल शोधकर्ताओं को अपनी डेटा को देश के भीतर सुरक्षित रूप से संग्रहित करने के लिए एक मंच प्रदान करेगा, बल्कि विश्लेषण के लिए स्वदेशी अनुक्रमों के एक बड़े डेटाबेस तक पहुंच भी प्रदान करेगा। जो विश्लेषण है उनकी अब अपना जो अनुक्रम है उनका डाटा सेंटर खुद का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरह से जो डेटाबेस है उसने पारंपरिक रूप से विभिन्न बीमारियों के आनुवंशिक आधार को निर्धारित करने और टीकों के उपचारों के लिए लक्ष्य खोजने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। तो इससे हम आत्मनिर्भर बन जाएंगे डाटा सेंटर में भी। नेक्स्ट टॉपिक है मानगढ़ नरसंहार। सत्रह नवंबर 1913 को मानगढ़ जो बांसवाड़ा राजस्थान में पड़ता है, तो 1913 में मानगढ़ में एक भयानक त्रासदी हुई थी जिसमें 1500 से अधिक जो भील आदिवासी हैं वो मारे गए थे। कितने? 1500 से भी ज़्यादा भील आदिवासी मारे गए थे एक त्रासदी में मानगढ़ जो बांसवाड़ा राजस्थान में पड़ता है। और ये हुआ था, ये त्रासदी हुई थी सत्रह नवंबर 1913 को। गुजरात राजस्थान सीमा पर मानगढ़ पहाड़ी को आदिवासी जलियांवाला के नाम से भी जाना जाता है। जैसे हमारे स्वतंत्रता संग्राम में जब लड़ाई चल रही थी भारत को आज़ाद कराने की, तो वहाँ पर जलियांवाला कांड हुआ था, तो इसको आदिवासी जलियांवाला माना जाता है मानगढ़ बांसवाड़ा राजस्थान को। कहाँ पर था ये? गुजरात राजस्थान की सीमा पर। तो आदिवासी जलियांवाला इसको मानते हैं, जो मानगढ़ पहाड़ी को, ये यहाँ पर स्थित है मानगढ़ में। क्या कारण था इनका मानगढ़ में जो नरसंहार हुआ था? भील जो एक जाति है, आदिवासी समुदाय है, इसको रियासतों के शासकों और अंग्रेजों के हाथों बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा है उस टाइम पे। बीसवीं शताब्दी के अंत तक राजस्थान और गुजरात में रहने, रहने वाले भील बंधुआ मजदूर बन गए थे। इनको बंधुआ मजदूरी करवाई जाती थी इनसे, जो ये भील जनजाति के लोग थे। दक्कन और बॉम्बे प्रेसिडेंसी थी उन्नीस अट्ठारह सौ निन्यानवे और उन्नीस सौ के भीषण अकाल, जिसमें छः लाख से अधिक लोग मारे गए थे, उसमें भी भीलों की स्थिति और ख़राब बना दी थी। तो ये इनका भीलों का नरसंहार था जो बन, उस टाइम पे पृष्ठभूमि थी इनकी।
सामाजिक कार्यकर्ता गुरु गो, गोविंद गिरी, जिन्हें गोविंद गुरु के नाम से भी जाना जाता है, इनके द्वारा लामबंद और प्रशिक्षित भीलों ने 1910 तक अंग्रेजों के सामने 33 मांगों का एक चार्टर रखा था। गोविंद गिरी के या गोविंद गुरु के नाम से इनको जाना जाता है। 33 मांगों का चार्टर रखा था अंग्रेजों के सामने 1910 में। अब जो जबरन, इसमें जबरन श्रम यानी मजदूरी, ज़बरदस्ती मजदूरी, भीलों पर लगाए गए उच्च कर टैक्स जो थे और अंग्रेजी, अंग्रेजों और रियासतों के शासकों द्वारा गुरु के अनुयायियों के उत्पीड़न से संबंधित थे। इन्होंने इसमें अपनी मांग रखी थी। भीलों ने उन्हें शांत करने के अंग्रेजों के प्रयास को खारिज कर दिया और ब्रिटिश शासन से स्वतंत्रता की घोषणा करने का संकल्प लेते हुए मानगढ़ पहाड़ी छोड़ने से इनकार कर दिया कि हम मानगढ़ पहाड़ी नहीं छोड़ेंगे अगर तुम हमारी बात नहीं मानोगे तो। तो अब अंग्रेजों ने क्या किया, 15 नवंबर 1913 से पहले मानगढ़ पहाड़ी छोड़ने के लिए कह दिया उनसे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। फिर 17 नवंबर 1913 को ब्रिटिश भारतीय सेना ने भील प्रदर्शनकारियों पर अंधाधुंध गोलियां चलाई। जैसे वहाँ पर जो जलियांवाला बाग था वहाँ पर अंधाधुंध गोली चलाई थी, वैसे ही यहाँ पर भी भील प्रदर्शनकारियों पर अंग्रेजी सेना ने अंधाधुंध गोली चलाई और इस त्रासदी में महिलाओं और बच्चों सहित 1500 से भी ज़्यादा लोग मारे गए थे। तो इसलिए इसको आदिवासियों का जलियांवाला कांड कहा जाता है। अब गोविंद गुरु कौन थे, इनके जो लीडर थे? भी, गुरु भील और गरासिया आदिवासी समुदाय के बीच एक महान नेतृत्वकर्ता थे। एक ऐसे व्यक्ति जिन्होंने हजारों आदिवासियों को अपने दम पर एकजुट कर लिया। तात्कालिक मानगढ़ वर्तमान राजस्थान के उदयपुर, डूंगरपुर और बांसवाड़ा गुजरात के ईडर तथा मध्य प्रदेश का मालवा के सीमांत क्षेत्र को कवर करता है। ये इतना एरिया उसमें आता है उस टाइम के उसमें। गोविंद गुरु भारत के स्वतंत्रता संग्राम में नेता बनने से पहले उन्होंने भारत के पुनर्जागरण आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो स्वतंत्रता संग्राम में नेता बनने से पहले ये भारत के पुनर्जागरण में लगे हुए थे। 25 वर्ष की उम्र में उन्होंने स्वामी दयानंद सरस्वती को काफ़ी प्रभावित किया, जो कि उत्तर भारत में उस आंदोलन के एक केंद्रीय व्यक्ति थे। तो जो स्वामी विवेकानंद हैं, आपने सबने नाम सुना होगा, उनको भी ये काफ़ी इम्प्रेस कर पाए थे 25 साल की उम्र में ही। उन्होंने स्वामी दयानंद सरस्वती के साथ मिलकर आदिवासी क्षेत्रों में सामाजिक सुधार के क्षेत्र में काफ़ी योगदान दिया। तो अब देखो, दयानंद सरस्वती के साथ भी उन्होंने काम किया था, जो आदिवासी क्षेत्र थे उसके सुधार में भी इन्होंने काफ़ी योगदान दिया था। 1903 में गोविंद गुरु ने शराब न पीने का संकल्प लिया था और अपना ध्यान सामाजिक बुराइयों को खत्म करने, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करने, बलात् श्रम को समाप्त करने, बालिकाओं को शिक्षित करने और जनजातियों के बीच आपसी विवादों को न्यायालय तक ले जाने के बजाय उसे हल करने पर केंद्रित किया। यानी कि वो खुद ही इन सारी चीज़ों को हल करने लग गए और अपने अंदर की जो बुराइयां थी वो भी छोड़ दी। इससे एक संप यानी एकता सभा का निर्माण हुआ, जिसकी पहली बैठक मानगढ़ में पहाड़ी पर हुई थी। इन्होंने उनको इकट्ठा भी किया और मानगढ़ की पहाड़ी पर ही बैठक भी की उनकी।
इस ऐतिहासिक घटना ने भारतीय इतिहास में मानगढ़ के महत्व को सुदृढ़ किया और फिर यह क्षेत्र आदिवासी आंदोलन का केंद्र बन गया। तो जो मानगढ़ पहाड़ी है, फिर ये आदिवासी आंदोलन का केंद्र बन गई थी, केंद्र बन गई थी एक तरह से। 1908 में गोविंद गुरु द्वारा शुरू किया गया भगत आंदोलन, जिसमें आदिवासी अपनी शपथ की पुष्टि करने के लिए आग के चारों ओर इकट्ठा हुए और उसे, इसे अंग्रेजों ने खतरे के रूप में चिन्हित किया। तो भगत आंदोलन शुरू किया कि इन्होंने गोविंद गुरु ने 1908 में, और ये एक आदिवासी आंदोलन था। अंग्रेज इससे डर गए, खतरे में पड़ गए कि यार कुछ गड़बड़ हो सकती है। तो मानगढ़ हत्याकांड का परिणाम क्या बहुत भयावह था। गो-, गोविंद गुरु को मृत्युदंड दिया और उनकी पत्नी को गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन आदिवासी भीलों का आंदोलन हिंसक हो जाने के डर से अंग्रेजों ने उनकी फांसी टाल दी और एक निर्जन द्वीप पर उन्हें 20 वर्ष की कैद की सजा सुनाई। तो मारा तो नहीं उनको, एक द्वीप पर भेज दिया। जब वे जेल से रिहा हुए तो तत्कालिक रियासतें उससे निर्वासन के लिए एकजुट हो गईं। वह अपने अंतिम वर्ष कंबोई गुजरात में रहे, जहां 30 अक्टूबर 1931 को उनकी मृत्यु हो गई। तो 30 अक्टूबर 1931 को मृत्यु को प्राप्त हो गए। अब भील जनजाति के बारे में आप थोड़ा बहुत जान सक जानते होंगे, बाकी अगर नहीं जानते तो हम अभी पढ़ लेते हैं। भीलों को आमतौर पर राजस्थान के धनुषधारी के रूप में जाना जाता है। ये भारत का सबसे बड़ा आदिवासी समुदाय है। जो भील जनजाति है ये भारत का सबसे बड़ा आदिवासी समुदाय है। भारत का सबसे बड़ा आदिवासी समुदाय भील जनजाति। और कहाँ पर रहते हैं आमतौर पर? ये राजस्थान के धनुषधारी के रूप में इनको जाना जाता है। 2011 की जो जनगणना हुई है उसके अनुसार भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? भील। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की सबसे बड़ी जनजाति भील है। इन्हें दो रूपों में वर्गीकृत कर सकते हैं आमतौर पे, मध्य या शूद्र भील और पूर्वी या राजपूत भील। यानी कि शूद्र यानी नीची जाति के उसमें आते हैं, जैसा कि इसमें लिखा है या कहा गया है, कहा जाता है इनके बारे में। पूर्वी या राजपूत भील, जो राजपूत टाइप के लोग यानी कि इनको कह सकते हैं हम क्षत्रिय वर्ग में आते हैं। मध्य भारत में भील मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, त्रिपुरा के उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में भी पाए जाते हैं। इन्हें आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान, त्रिपुरा में अनुसूचित जनजाति माना जाता है, यानी एसटी माना जाता है इन्हें इन राज्यों में। भील जो है आर्य पूर्व जाति के सदस्य हैं, आर्यों की पूर्व जाति के सदस्य हैं भील। और भील शब्द जो है बिल्लू या बिल्लू शब्द से बना है, जिसे द्रविड़ भाषा में धनुष के नाम से जानते हैं। तो बिल्लू का मतलब वहाँ पर क्या होता है, द्रविड़ भाषा में धनुष होता है। भील का नाम जो है, भील नाम का उल्लेख महाभारत और रामायण के प्राचीन महाकाव्यों में भी मिलता है। तो ये काफ़ी पुरानी जनजाति है, रामायण और महाभारत में भी इनका उल्लेख किया है, किया गया है।
अगला टॉपिक है महापाषाणकालीन समाधि स्थल। अभी के जो निष्कर्ष चल रहे हैं उनके अनुसार आंध्र प्रदेश में जो तिरुपति जिला है सबसे बड़ा एंथ्रोपोमोर्फिक समाधि स्थल संग्रह है। एंथ्रोपोमॉर्फिक समाधि स्थल सबसे बड़ा कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश के त्रिपुरी में, तिरुपति जिले में। एंथ्रोपोमॉर्फिक या मानवीकृतीय स्थल से तात्पर्य कौन सा है? महापाषाणकालीन समाधि स्थल के ऊपर मानव कंकाल के साक्ष्य मिलने वाले स्थान से है। ऐसा स्थल जो समाधि स्थल है उसके ऊपर मानव कंकाल के साक्ष्य मिले हैं उसको बोलते हैं एंथ्रोपोमॉर्फिक या मानवीकृतीय स्थल। ध्यान रखना इसको। कुछ इस तरह के होते हैं महापाषाण या पाषाण जो है पत्थर को कहते हैं। मेगालिथ इंग्लिश में बोलते हैं इसको, हिंदी में महापाषाण बोलते हैं। इसका एक जो तात्पर्य है वो है प्रागैतिहासिक पत्थर से है। इसका उपयोग तो एकल या अन्य पत्थरों के साथ मिलाकर संरचनाएं स्मारक बनाने के लिए किया जाता था। देखो ऊपर का पत्थर इसमें अकेला दिखाया गया, नीचे बहुत सारे पत्थर रखे गए हैं, तो इस टाइप से ये एकल भी हो सकता था, बहुत सारे भी हो सकते थे। तो इसमें स्मारक स्थल को के रूप में इसको दिखाया गया है। ये वास्तविक समाधि इस अवशेषों वाले स्थल जैसे डोलमेनोइड सिस्ट यानी बॉक्स को आकार के पत्थर की समाधि जो होती है, कैनर सर्कल परिभा जो परिभाषित परिधि वाले पत्थर हैं उसके घेरे, और कैपस्टोन यानी मुख्य रूप से केरल में पाए जाने वाले विशिष्ट मशरूम के आकार के समाधि स्थल, इसको कैपस्टोन बोलते हैं। नश्वर अवशेषों से युक्त कलश या ताबूत आमतौर पर टेराकोटा से बना होता था। जो कलश या ताबूत बनते थे वो टेराकोटा से बनते थे, वो डैमेज हो जाते थे, नश्वर हो जाते थे। तथा मेगालिथ में मेनहीर जैसे स्मारक स्थल शामिल हैं। भारत में पुरातत्वविदों ने लौह युग जो 1500 से 500 ईसा पूर्व का माना जाता है उसमें अधिकांश महापाषाण का पता लगाया। तो जो भारत के पुरातत्वविद हैं लौह युग का पता उन्हें कहाँ लगा है? महा-, महापाषाण काल में। हालांकि कुछ स्थल लौह युग से पहले यानी कि 2000 ईसा पूर्व तक के भी हैं। जो महापाषाण भारतीय उपमहाद्वीप में फैले हुए हैं, अधिकांश महापाषाण स्थल प्रायद्वीपीय भारत में पाए जाते हैं, जो महाराष्ट्र मुख्य रूप से विदर्भ वाला एरिया, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना जैसे राज्यों में केंद्रित है। ये यहाँ पर अधिकांश पाए गए हैं। ये मेगालिथ वाला एरिया है, महापाषाण वाले बहुत सारे, जैसे ये बुर्ज होम है, ये बुर्ज होम वाला एरिया है, आप हिस्ट्री में पढ़ेंगे इसको। मेहरगढ़ वाला एरिया है, भीमबेटका, ये सारे जो हैं, कुर्नूल की केव्स हैं, हुंगसी है, ये सारे के हैं, ये महापाषाण वाले एरियाज हैं जो एंशिएंट इंडिया में पाए गए हैं। तो इसको मैप को आप एक बार सही से देख लेना पॉज करके वीडियो को।
अब जो मेगालिथिक हैं या महापाषाण हैं, उनकी संरचना विभिन्न प्रकार की होती है। किस किस प्रकार की होती है? Stone circles, dolmen, cist, monolith, ये इस टाइप के सारे ये अलग अलग प्रकार हैं। तो जो स्टोन सर्कल्स या पत्थर के घेरे हैं, उनको आमतौर पर क्रोमलेक कहा जाता है। क्रोमलेक आमतौर पर स्टोन सर्कल इस टाइप के हो सकते हैं, इनको क्रोमलेक कहते हैं। ये अंग्रेजी शब्द क्रोमलेक का प्रयोग कभी-कभी इस अर्थ में किया जाता है, ये वेल्स भाषा का शब्द है वैसे। डोलमेन का महा एक महापाषाण संरचना है जो दो या दो से अधिक सहायक पत्थरों पर एक बड़े कैपस्टोन को रखकर बनाई जाती है, यानी कि इस पे इस टाइप से रख के ऊपर एक बड़ा पत्थर रखें, जैसे ऊपर दिखाया गया वो चित्र में, इस टाइप से बनाई जाती है। जो नीचे एक कक्ष बनाती है, कभी-कभी तीन तरफ से बंद होती है। इसे अक्सर मकबरे या समाधि कक्ष के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। एक होती है सिस्ट, ये एक छोटा पत्थर से निर्मित होती है, ताबूत होता है एक ताबूत जैसा बॉक्स या अस्थि पेटी है, जिसका उपयोग मृतकों के शवों को रखने के लिए किया जाता है। समाधि संरचना में डोलमेन्स के समान महापाषाण संरचना है। इस प्रकार के अंत्येष्टि पूरी तरह से भूमिगत थी। ये एकल और बहुकक्षीय सिस्ट थे, एक कक्ष भी होता था इनमें, ज़्यादा भी हो सकते थे। मोनोलिथ, ये प्रागैतिहासिक काल में स्तंभित एकल पत्थर थे, यानी अकेले पत्थर से स्तंभ बनाया गया है। इसको कभी-कभी मेगालिथ और मेनहिर के नाम से भी या उसके पर्यायवाची के रूप में भी जाना जाता है। मेगालिथ मतलब बड़ा पत्थर, और ये एकल पत्थर होते थे। परवर्ती काल में एकल पत्थरों का वर्णन करने के लिए इसे इसी शब्द का प्रयोग किया जाने लग गया। कैपस्टोन शैली, एकल मेगालिथ क्षैतिज रूप से अक्सर समाधि स्थलों के ऊपर पत्थरों के उपयोग के आधार के बिना रखा जाता था इसको। झारखंड राज्य का गठन 15 नवंबर 2000 को भारत संघ के 28वें राज्य के रूप में, 27वें राज्य के रूप में उत्तराखंड 9 नवंबर को, 28वें राज्य के रूप में झारखंड 15 नवंबर 2000 को स्थापित हुए। ये झारखंड का निर्माण हो गया। ये जो राज्य है आदिवासियों की गृहभूमि माना जाता है। इसमें मुख्य रूप से छोटा नागपुर का पठार और संथाल परगना के वन क्षेत्र शामिल हैं। छोटा नागपुर का पठार झारखंड, संथाल परगना झारखंड। यहाँ की अपनी विशिष्ट सांस्कृतिक परंपराएं हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात झारखंड मुक्ति मोर्चा ने नियमित रूप से आंदोलन किया था यहाँ पर, और इसी के परिणाम स्वरूप झारखंड मुक्ति मोर्चा के परिणाम स्वरूप जो है सरकार ने उन्नीस सौ पचानवे में झारखंड क्षेत्रीय परिषद की स्थापना कर दी थी। अब झारखंड क्षेत्रीय परिषद की स्थापना हुई। अब ये राज्य जो है पूर्णतः अस्तित्व में आ गया। बाबूलाल भंडारी झारखंड राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री हुए। बाबूलाल भंडारी झारखंड के प्रथम मुख्यमंत्री। और 2006 में इन्होंने भारतीय जनता पार्टी छोड़ दी और झारखंड विकास मोर्चा की स्थापना कर दी इन लोगों इन्होंने।
अब झारखंड जो है भारत का प्रमुख राज्य है जो गंगा के मैदानी भाग के दक्षिण में है। ये यहाँ पर बहुत बड़ी संख्या में घने वन पाए जाते हैं जहाँ बहुत सारी वनस्पतियाँ होती हैं। इसी कारण जो है झारखंड, इस राज्य का नाम झारखंड पड़ा है। झार यानी कि झाड़ियाँ, इसका खंड का झारखंड का हिस्सा इस टाइप से। संपूर्ण भारत में वनों के अनुपात में यह प्रदेश एक अग्रणी राज्य माना जाता है और वन वन्य जीव संरक्षण के लिए मशहूर है। झारखंड का शाब्दिक अर्थ होता है वन का क्षेत्र यानी झाड़ियों का क्षेत्र, इस टाइप से आप इसको समझ सकते हैं। झारखंड के पूरब में पश्चिम बंगाल है, पश्चिम में उत्तर प्रदेश है और छत्तीसगढ़, उत्तर में बिहार है तथा दक्षिण में उड़ीसा है। औद्योगिक नगरी जो है रांची इसकी राजधानी है। रांची को औद्योगिक नगरी कहा जाता है और रांची इसकी राजधानी है। और इस प्रदेश के अन्य बड़े शहरों में धनबाद, बोकारो और जमशेदपुर शामिल हैं। जमशेदजी टाटा के नाम से आप टाटा स्टील की कंपनी यहाँ पर के नाम से भी इसको जानते हैं। वर्तमान समय में झारखंड राज्य में कुल जिलों की संख्या कितनी है? चौबीस। तो झारखंड में जिले चौबीस, उत्तराखंड में तेरह। नवजात शिशु दिवस सप्ताह, जो नवजात शिशु देखभाल सप्ताह है देश में प्रतिवर्ष पंद्रह से इक्कीस नवंबर को मनाया जाता है। पंद्रह से इक्कीस नवंबर हर साल मनाया जाता है नवजात शिशु देखभाल सप्ताह। इस सप्ताह को मनाने का उद्देश्य क्या है? बच्चे की जो उत्तरजीविता है और विकास, उसके लिए नवजात शिशु की देखभाल के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना। बच्चे की उत्तरजीविता और विकास के लिए नवजात शिशु की देखभाल के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना, ये इसका उद्देश्य है। बच्चे की जो उत्तरजीविता है उसके लिए नवजात काल की अवधि यानी कि जीवन के जो पहले अट्ठाईस दिन होते हैं महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि इस अवधि में बाल्यावस्था के दौरान किसी अन्य अवधि की तुलना में मृत्यु का जोखिम ज़्यादा होता है। यानी कि जिस सब जिस सबकी ज़िंदगी के जो शुरू के अट्ठाईस दिन होते हैं वो ज़्यादा जोखिम भरे होते हैं। आजीवन स्वस्थ और विकास के लिए जीवन का पहला महीना आधारभूत अवधि है। हर बच्चे का जो पहला महीना है वो आधार है उसका अगले जीवन के लिए। स्वस्थ शिशु स्वस्थ वयस्कों में विकसित होते हैं। अगर बच्चा या शिशु स्वस्थ होगा तो स्वस्थ ही वो यंग होकर बनेगा, जो कि अपने समुदायों और समाजों की उन्नति एवं विकास में योगदान करते हैं। प्रतिवर्ष 26 लाख बच्चे जीवन के पहले सप्ताह में मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। बहुत बड़ा डेटा है। हर साल जो है 26 लाख बच्चे पहले सप्ताह में ही अपनी मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं और इसके अतिरिक्त वर्ष 2.6 मिलियन बच्चे जो two six two point six million बच्चे हैं वो मृत्यु मृत जन्म लेते हैं। छब्बीस लाख तो जो पहले सप्ताह में ही मर, मर जाते हैं और जो 2.6 मिलियन बच्चे हैं वो सिर्फ मरे हुए ही पैदा होते हैं, मृत पाए जाते हैं, मतलब पैदा होते हैं। भारत में वर्ष 2013 में पॉइंट सेवन फाइव लाख नवजात शिशु की मृत्यु हुई थी। हालांकि नवजात शिशु मृत्यु दर वर्ष दो हज़ार, दो हज़ार में प्रति 1000 जीवित बच्चों में चवालीस से घटकर 2013 में 1000 जीवित बच्चों में 28 की हो गई है।
यानी कि जो हमारे यहाँ नवजात शिशु मृत्यु दर थी 2000 में, सन 2000 में 1000 जीवित बच्चों पे चवालीस बच्चे मर जाते थे, लेकिन 2013 में ये संख्या कितनी हो गई? 1000 जीवित बच्चों पर 28 हो गई, 28 बच्चे मृत हो जाते हैं, मर जाते हैं। यदि हम 2035 तक पाँच वर्ष से कम आयु वर्ग के बच्चों की मृत्यु दर 1000 जन्म बच्चों में 20 या उससे कम करना चाहते हैं तो विशिष्ट प्रयास करने होंगे। हमें इस मृत्यु दर को 1000 बच्चों से 1000 बच्चों पे 20 लेके आना है। नवजात मृत्यु के मुख्य कारण क्या है? अपरिपक्वता, जन्म के दौरान जटिलताएँ, गंभीर संक्रमण। सभी नवजात शिशुओं में बीमारी के जोखिम को कम करने और उनकी वृद्धि बढ़ाने एवं विकास के लिए आवश्यक नवजात शिशु देखभाल की आवश्यकता होगी। जो नवजात शिशु देखभाल है उनकी स्पेशल उनको ट्रीटमेंट दिया जाना चाहिए। राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की घोषणा। केंद्रीय युवा मामले और खेल मंत्रालय ने राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 की घोषणा कर दी है। राष्ट्रपति 30 नवंबर 2022 को विजेताओं को पुरस्कार प्रदान करेंगे। कब? 30 नवंबर 2022 को। इसमें टेबल टेनिस अचंता अचंता शरत कमल को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया जाएगा। 25 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार दिए जाएँगे। खेलों में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार के लिए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार चार खिलाड़ियों को दिया जाएगा। इसमें अश्विनी अंकुंज अंकुजी सी, धर्मवीर सिंह, बीसी सुरेश, नीर बहादुर गुरुंग शामिल हैं। इस पुरस्कार को पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के रूप में जाना जाता था। तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार को अब बना दिया है मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न पुरस्कार। यह भारत में किसी खिलाड़ी को दिए जाने वाला सर्वोच्च खेल सम्मान है। तो अगर ये क्वेश्चन ही पूछा जाए कि किसी खिलाड़ी को दिया जाने वाला भारत में सर्वोच्च खेल सम्मान कौन सा है, मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न पुरस्कार। इसे उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे में स्थापित किया गया था। ये विगत चार वर्षों की अवधि में किसी खिलाड़ी द्वारा खेल के क्षेत्र में शानदार और सबसे उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। इस पुरस्कार में एक पदक दिया जाता है, एक प्रमाण पत्र दिया जाता है और 25 लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, तो इस वीडियो में इतने रखेंगे। उम्मीद है आपको कुछ नई चीज़ें जानने को मिली होंगी। फिर मिलेंगे आपको कल सेम टाइम पर इसी वीडियो में नए टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।